लोहिया कॉलेज में प्रवेश लेने वाले सभी नए विद्यार्थियों का स्वागत है, अभिनंदन है। ये जो वीडियो है इसके माध्यम से आपको हमारे महाविद्यालय और हमारे सब्जेक्ट से आपका परिचय करवाया जाएगा। आप लोगों ने स्कूल से सीनियर का एग्ज़ाम्स पास किया है और लोहिया कॉलेज Churu में एडमिशन लिया है। बायो ग्रुप के होने के कारण से आपको यहाँ पर तीन सब्जेक्ट्स पढ़ने पड़ेंगे। Number one chemistry, number two botany, number तीन जूलॉजी। अगर आप मैथ्स ग्रुप से होते तो आपको फिजिक्स, मैथ्स और केमिस्ट्री पढ़नी पड़ती। चूँकि आप बायो ग्रुप से हैं इसलिए आपको केमिस्ट्री, Botany, जूलॉजी है वो यहाँ पर पढ़नी पड़ेगी। और इन तीनों सब्जेक्ट्स में से ये जो आज का वीडियो है ये Botany से संबंधित है। और इस पर्टिकुलर ईयर में यानी फर्स्ट ईयर में आप लोगों ने एडमिशन लिया है, प्रवेश लिया है, तो यहाँ पर आपको पर्टिकुलरली विशेष रूप से कौन-कौन से प्लांट्स ग्रुप के बारे में पढ़ना पड़ेगा उसके बारे में एक छोटा सा परिचय है वो आपको देना उचित समझता हूँ, जिससे कि आपका माइंड मेकअप हो जाए कि फर्स्ट ईयर में हम लोगों को किस बारे में अध्ययन करना है। तो ये एक छोटा सा प्रयास है, निश्चित रूप से आपके लिए सहायक सिद्ध होगा। सब्जेक्ट पर जाने से पहले थोड़ा सा परिचय हमारे कॉलेज के बारे में, क्योंकि आप हमारे लिए नए विद्यार्थी हैं। हो सकता है आप Churu से नहीं होकर Churu के बाहर से भी आकर यहाँ पर प्रवेश लिया है। तो ये जो लोहिया कॉलेज है ये सरकारी महाविद्यालय है और इस सरकारी महाविद्यालय को हमारे सेठ जी सेठ कन्हैयालाल जी लोहिया ने 1945 में बनाया था। 1945 का मतलब ये है आज़ादी से पहले। आज़ादी से पहले ये भवन हमारा बनकर तैयार हो गया था 1945 में। और जो सेठ कन्हैयालाल जी लोहिया है ये Churu के रहने वाले, लेकिन इनका जो बिजनेस था वो कलकत्ता में था, जूट के व्यापारी ये रहे हैं। और देखिए आप इनकी दूरदर्शिता को, 1945 के अंदर बनाया हुआ एक विशाल भवन है जो आज की आवश्यकता की पूर्ति भी कर रहा है। और इस वर्ष हम हमारे महाविद्यालय की पिचहत्तरवीं वर्षगांठ यानी प्लेटिनम जुबली है वो मना रहे हैं। तो आप भाग्यशाली है कि आपने प्लेटिनम जुबली ईयर में इस महाविद्यालय में प्रवेश लिया है। हम सेठ जी को नमन करते हैं कि उनके आशीर्वाद से इस यहाँ महाविद्यालय से हजारों लाखों विद्यार्थी निकल कर गए हैं जो बहुत अच्छे अच्छे पदों पर आज काम कर रहे हैं और देश की सेवा कर रहे हैं। तो आप उन भाग्यशाली में शामिल हो गए हैं जो इस कॉलेज के विद्यार्थी बनने जा रहे हैं। ये है हमारे महाविद्यालय का बाहरी से देखने पर व्यू। हरियाली अपने अंदर समेटे हुए हमारा ये महाविद्यालय, चारों तरफ हरियाली ही हरियाली आपको नज़र आती है। लंबे लंबे पेड़ हैं हमारे अंदर, दोनों तरफ दो लॉन बने हुए हैं, पीछे की तरफ हमारा एक हर्बल गार्डन बना हुआ है और बहुत सारे पेड़ और पौधे, छोटे प्लांट्स, बड़े प्लांट्स, फूलदार पौधे जो इस पूरे कैंपस में फैले हुए हैं। तो हरियाली के मामले में हमारा जो ये महाविद्यालय है वो किसी से कम नहीं है। तो इस महाविद्यालय का ये बाहर से देखने पर लुक है वो हमें नज़र आता है। कॉलेज के अंदर आने पर जो मेन बिल्डिंग है हमारी, उसका ये व्यू है लोहिया कॉलेज Churu. और जो छतरी नुमा आकृति आप देख रहे हैं, इसके नीचे सेठ जी की मूर्ति है वो स्थापित है, लगी हुई है। प्रिय विद्यार्थियों, जैसा कि मैंने अभी आपको बतलाया, हमारा महाविद्यालय 1945 में बना हुआ है और उस वक्त इस कॉलेज के अंदर केवल सैंतालीस विद्यार्थियों ने प्रवेश लिया था और आज 2020 के अंदर पिचहत्तरवें वर्ष में जब हम इंटर हुए हैं तो करीब 8000 विद्यार्थी है वो हमारे यहाँ पर अध्ययनरत है। हमारे इस महाविद्यालय के अंदर 14 सब्जेक्ट के अंदर पीजी संचालित है और 17 सब्जेक्ट के अंदर यूजी संचालित है। तो आप देख सकते हो कुल हमारे यहाँ पर 31 सब्जेक्ट्स यूजी और पीजी मिलाकर है वो अध्ययन हो रहा है। आपके कुछ साथियों ने आर्ट्स में एडमिशन लिया होगा, कुछ ने कॉमर्स में लिया होगा और आप लोगों ने साइंस में बायो ग्रुप के अंदर एडमिशन लिया है। तो ये है आपका कॉलेज के बारे में एक परिचय। अब चूंकि जैसा कि मैंने शुरू में आपको बतलाया था केमिस्ट्री, Botany, जूलॉजी, तो ये Botany का इंटरव्यू वो इंट्रोडक्टरी पार्ट है आपके लिए कि तीन पेपर में से एक पेपर है वो Botany के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। Botany के बारे में जब पेपर पढ़ने से पहले आपको थोड़ा सा परिचय है वो पादप जगत के बारे में होना चाहिए। हमारे पृथ्वी के ऊपर जितने भी प्लांट्स पाए जा रहे हैं उसको हम दो भागों में डिवाइड करते हैं। एक को हम कहते हैं क्रिप्टोगेम्स और एक को हम कहते हैं फेनेरोगेम्स। बहुत ही साफ अंतर है। एक वो ग्रुप जिसके अंदर फ्लावर्स नहीं बनते हैं, एक वो ग्रुप्स जिसमें फ्लावर्स बनते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, जो क्रिप्टोगेम्स हैं उनको हम नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स के नाम से भी जानते हैं, जिनमें सीड का फॉर्मेशन है वो नहीं होता है। सीड वो संरचना होती है जिससे नया पौधा बनता है। तो क्रिप्टोगैम्स में जब सीड नहीं बनेंगे तो नए पौधे फिर कहाँ से बनेंगे? तो क्रिप्टोगैम्स में स्पोर्स यानी बीजाणुओं का निर्माण होता है और उससे फिर नए पौधे बनकर हमारे सामने आते हैं। दूसरा ग्रुप है आपका फेनेरोगैम्स, जो उच्च श्रेणी के पादप होते हैं। ये फ्लावरिंग प्लांट्स है या पुष्पीय पादप है, इनमें बीजों का निर्माण होता है। तो मेन डिफरेंस ये हुआ कि जो लोअर ग्रुप के प्लांट्स क्रिप्टोगैम्स हैं उनमें फ्लावर्स नहीं होते हैं और जो उच्च वर्ग के पादप हैं फेनेरोगैम्स, उनमें बीजों का निर्माण होता है क्योंकि उनमें फ्लावर्स होते हैं। तो फ्लावरिंग और नॉन फ्लावरिंग के आधार पे क्रिप्टोगैम्स एंड फेनेरोगैम्स हैं, ये दो पार्ट्स आपके सामने हैं। क्रिप्टोगैम्स को फिर हम तीन भागों में डिवाइड करते हैं। सबसे पहले थेलोफाइटा, उसके बाद में ब्रायोफाइटा और उसके बाद में टेरिडोफाइट्स। थेलोफाइटा जो कि बहुत ही सिंपल ग्रुप है, उसको फिर हम दो भागों में डिवाइड करते हैं। एक है हमारा एल्गी और दूसरा है हमारा फंजाई। बैक्टीरिया को भी पहले इसी ग्रुप में शामिल किया जाता था, अब वो माइक्रोबायोलॉजी के नाम से अलग से, से ग्रुप बन गया है। तो थेलोफाइटा बहुत ही सिंपल ग्रुप है क्योंकि इनकी जो प्लांट बॉडी होती है वो बहुत सिंपल होती है, एल्गी और फंजाई। एल्गी और फंजाई में मेन डिफरेंस ये होता है, एल्गी है वो ग्रीन होती है, इसमें क्लोरोफिल होता है, फंजाई ग्रीन नहीं होती है, इसमें क्लोरोफिल नहीं होता है। इस कारण से क्लोरोफिल होने के कारण से एल्गी अपना भोजन स्वयं बना सकती है, फंजाई अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकती है। एक स्वयं पोषी है, दूसरा परपोषी है। ये दोनों में मेन डिफरेंस है, लेकिन दोनों की जो प्लांट बॉडी होती है वो बहुत ही सिंपल या साधारण होती है और दोनों के अंदर ही स्पोर्स बनते हैं जो मल्टीप्लिकेशन के अंदर सहयोग करते हैं। सेकंड में जब थेलोफाइटा से थोड़ा सा उच्च वर्ग की हम चलेंगे तो वो ब्रायोफाइटा आता है। ब्रायोफाइटा है वो प्लांट्स ज़्यादातर एम्फीबियस होते हैं। जैसे आप देखते हो रिक्सिया है, मार्केंसिया है, एंथोसिरोस है और पानी में रहने वाले प्लांट्स भी होते हैं। तो ये जो सिंपल से एग्जांपल्स मैंने आपके सामने लिए हैं, ये सारे के सारे ब्रायोफाइट्स के एग्जाम्पल है। और इसमें एक ख़ास बात अपने को ये देखने को मिलती है कि इनके वेंट्रल साइड के ऊपर कुछ राइजोइड्स, जो जिसको हम सिंपल रूप से जड़ कह सकते हैं, जड़ तो बड़े प्लांट्स की होती है, छोटे पौधों में हम इनको राइजोइड्स वर्ड यूज करते हैं। और इन राइजोइड्स के माध्यम से ये ज़मीन से पानी के साथ मिनरल्स को एब्जॉर्ब है वो कर पाते हैं, क्योंकि ज़्यादातर ये एम्फीबियस प्लांट्स होते हैं। तो ब्रायोफाइटा है वो थेलोफाइटा के मुकाबले में थोड़ा सा उच्च वर्ग है। जहाँ थेलोफाइटा है वो धागेनुमा संरचनाएं लिए हुए होता है, वहाँ ब्रायोफाइटा है वो थेलस के समान हो जाता है। ब्रायोफाइटा से हम आगे चलते हैं टेरिडोफाइटा में। टेरिडोफाइटा भी लोअर ग्रुप में ही शामिल होते हैं, लेकिन इनके अंदर वेस्कुलर बंडल्स का विकास है या डेवलपमेंट हो जाता है, इसलिए इनको हम वेस्कुलर क्रिप्टोगैम्स के नाम से भी जानते हैं। वेस्कुलर बंडल से मतलब हमारा जाइलम और फ्लोएम से मतलब होता है। थैलोफाइटा और ब्रायोफाइटा में जाइलम और फ्लोएम नहीं पाए जाते हैं, लेकिन टेरिडोफाइटा के अंदर जाइलम और फ्लोएम है वो पाए जाते हैं, तो इनको हम वेस्कुलर क्रिप्टोगैम्स के नाम से भी जानते हैं। टेरिडोफाइटा के कुछ सिंपल एग्जांपल्स ये सिलेजिनेला है, लाइकोपोडियम है, मार्सिलिया है, इक्वेसिटम है, इनके बारे में आप लोग इस पर्टिकुलर क्लास में पढ़ेंगे। लेकिन इसके अंदर भी स्पोर्स बनते हैं, सीड बन नहीं बनते हैं। हाँ, यहाँ पर सीड बनने में की कुछ प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है, जिसके बारे में भी आपको पढ़ना पड़ेगा, हेटेरोस्पोरी एंड सीड हैबिट के बारे में। जब आप क्लास स्टार्ट होगी या ऑनलाइन के माध्यम से ये सब बातें हैं हम आपको समय-समय पर बताते रहेंगे। दूसरा जो उच्च वर्ग के प्लांट्स हैं वो है आपका फेनेरोगेम्स। इसको हम दो भागों में डिवाइड करते हैं, एक है हमारा जिम्नोस्पर्म्स, एक है हमारा एंजियोस्पर्म। दोनों में फ्लावर्स होते हैं, उसके बावजूद भी दोनों में फ़र्क है। फ़र्क ये होता है, जिम्नोस्पर्म के अंदर जो सीड बनते हैं वो खुले हुए होते हैं, नेकेड होते हैं, और एंजियोस्पर्म के अंदर जो सीड बनते हैं वो कवर्ड यानी ढके हुए होते हैं। हमारे आसपास जितने भी प्लांट्स हम लोगों को दिखाई दे रहे हैं वर्तमान में, क्योंकि अभी-अभी बारिश का मौसम चल रहा है और धीरे-धीरे ये बारिश का मौसम है वो हमसे विदा ले रहा है, तो पौधों के अंदर फ्लावर्स आने के पश्चात फ्रूट्स बन रहे हैं और उन फ्रूट्स के अंदर निश्चित रूप से सीड होते हैं। कहने का मतलब वो सीड है वो ढके हुए हैं। तो ये सारे के सारे एंजियोस्पर्म्स हैं वो हमारे आसपास है, छोटे से लेकर बड़े तक। जिम्नोस्पर्म है वो हमारे रेगिस्तान में एक को छोड़कर नहीं होते हैं। एक जो जिम्नोस्पर्म हमारे एरिया में होता है वो एफिड्रा होता है, जो कि बहुत ही रेयरली हमें देखने को मिलता है। तो जो भी जिम्नोस्पर्म है सामान्यतः जैसे कि पाइनस है, साइकस, पाइनस, एफिड्रा, इन सब के अंदर जो बीज बनते हैं वो खुले हुए होते हैं, किसी संरचना के माध्यम से ढके हुए नहीं होते हैं। तो दोनों के अंदर जो मेन डिफरेंस होता है वो जिम्नोस्पर्म एंड एंजियोस्पर्म के अंदर, एक में बीज खुले हुए, दूसरे में ढके हुए। तो ये फेनेरोगेम्स के बारे में आपको देखने को है वो मिलता है। डियर स्टूडेंट्स, दो मुख्य ग्रुप जो मैंने अभी आपको बतलाए थे, क्रिप्टोगेम्स एंड फेनेरोगेम्स। क्रिप्टोगेम्स पूरा का पूरा आपको फर्स्ट ईयर में पढ़ने को पड़ेगा और सेकंड के पार्ट जो हमारा फेनेरोगेम्स है उसके अंदर केवल जिम्नोस्पर्म आपको पढ़ना पड़ेगा। इसका मतलब ये हुआ थैलोफाइटा भी आपको पढ़ना पड़ेगा, ब्रायोफाइटा भी पढ़ना पड़ेगा, टेरिडोफाइटा भी पढ़ना पड़ेगा और जिम्नोस्पर्म भी पढ़ना पड़ेगा और इसके साथ में बैक्टीरिया भी पढ़ना पड़ेगा। कहने का मतलब ये हुआ कि इतने सारे पार्ट्स हैं वो आप लोगों को फर्स्ट ईयर में पढ़ने पड़ेंगे। इसलिए इस चीज़ को देखते हुए आप लोग अभी से इसके प्रति गंभीर हो जाइए, अपने सिलेबस के प्रति, अपनी पढ़ाई के प्रति, क्योंकि जब आप स्कूल से कॉलेज में आते हैं तो एक नया माहौल है वो आपको यहाँ पर मिलता है, एक सिलेबस होता है और क्लासेस के अंदर स्कूल में आप बंधे हुए रहते हैं, यहाँ पर क्लासेस रेगुलर होती है, लेकिन आपको थोड़ी सी आज़ादी सी फील होती है। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि जो चीज़ आप स्कूल में सीख कर आ रहे हैं उसी चीज़ को अगर आप कॉलेज में फॉलो करते रहेंगे, निश्चित रूप से आपके जो मार्क अप टू लेवल है परसेंटेज वाइज वो आपका बना रहेगा। और निश्चित रूप से क्लासेस है वो ऑफलाइन होगी तो निश्चित रूप से क्लास में आइए, और ऑफलाइन ऑनलाइन चल रही है तो ऑनलाइन बैठकर आप जो ये हमारे वीडियोज़ हैं उनको आप देखते रहिएगा। जो हमारा सिलेबस है उसको हम तीन पेपर में डिवाइड करते हैं। जो स्कीम है एग्ज़ाम की, तीनों पेपर मिलाकर 135 नंबर के पेपर्स होते हैं आपके, 45 45 45, और तीनों में जो पासिंग मार्क्स है वो 16 16 16। कहने का मतलब ये हुआ 135 में से 48 नंबर आपके आने हैं। 48 का मतलब 36% है, उससे आजकल कुछ भी नहीं होता है। जो पेपर होता है वो तीन घंटे का होगा, 45 नंबर में से 16 नंबर, फिर दूसरे पेपर में 45 में से 16, तीसरे में 45 में से 16। ये तीन पेपर्स हैं और प्रैक्टिकल है वो आपका पैंसठ नंबर का होता है, जिसमें से 24 नंबर आपको लाने हैं, वो ज़रूरी होते हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये केवल पासिंग मार्क्स हैं, इससे आज के समय में काम नहीं चलता है। जैसा कि आपने देखा होगा, आपका जो एडमिशन हुआ है वो कितने हायर परसेंटेज होने के कारण से हुआ है, तो उस परसेंटेज को हम लोगों को यहाँ मेंटेन करके चलना है, तब हमारा सर्वाइवल है वो यहाँ हो पाएगा। ये तीन पेपर्स के नाम आपके यहाँ पर है। पहला पेपर है आपका एल्गी, लाइकेंस और ब्रायोफाइटा के बारे में। दूसरा पेपर है आपका माइकोलॉजी यानी फंजाई, माइक्रोबायोलॉजी यानी बैक्टीरिया और प्लांट पैथोलॉजी मतलब फंजाई के द्वारा जो रोग फैलते हैं उसके बारे में है। और तीसरा पेपर है आपका टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म एंड पेलियोबोटनी यानी जीवाश्म विज्ञान। तो ये तीन पेपर है वो आपके फर्स्ट ईयर में है और तीनों का सिलेबस है वो अगले वीडियोस में हम लोग आपके साथ शेयर करते रहेंगे। तो तीनों के बारे में गंभीरता से आप लोग सिलेबस के साथ में अध्ययन प्रारंभ कीजिए और जो वीडियो आपको डाला जा रहा है उस वो आप कंटिन्यू उनको देखते रहिए। हम लोगों ने आपके अलग-अलग ग्रुप्स बना दिए हैं व्हाट्सएप ग्रुप, और उस ग्रुप्स के माध्यम से हम लोग आपको मैटर है वो सेंड करते रहेंगे। एक कंटिन्यूटी बना के रखिए और कंटिन्यूटी बना के रखेंगे तो निश्चित रूप से आपको फ़ायदा होगा और जो हमारा लक्ष्य है उस लक्ष्य में हम लोग सफल हो पाएंगे। तो ये आपका जो आज का वीडियो है ये कॉलेज का इंट्रोडक्शन है और हमारे प्लांट्स का इंट्रोडक्शन है कि फर्स्ट ईयर में हम लोगों को क्या पढ़ना है, तो उसके बारे में थोड़ा सा मैंने आपके साथ शेयर किया है।
इस वीडियो को देखने के पश्चात नीचे साइड के अंदर लाल रंग में सब्सक्राइबर लिखा हुआ आ रहा है, उस सब्सक्राइबर पे आप अपनी अंगुली टच टच करेंगे, जिससे कि क्या है कि वो सब्सक्रिप्शन आपका सब्सक्राइब हो जाएंगे और जो नए नए वीडियो होंगे वो आपके पास आते रहेंगे। और इस वीडियो को लाइक भी कीजिए देखने के पश्चात, तो निश्चित रूप से आने वाले समय में हम आपकी और अच्छी तरह से हेल्प कर पाएंगे ऑनलाइन माध्यम से। और ऑफलाइन अगर कॉलेज खुल जाती है तो निश्चित रूप से क्लास के अंदर हम रेगुलरली आप लोगों का इंतज़ार करेंगे कि क्लास में आप हमारे पास सामने आएँ और फेस टू फेस हम लोग आपको जो भी तीन पेपर्स हैं उनको पढ़ाने का प्रयास करेंगे। लेकिन ये जिम्मेदारी बनती है, प्रत्येक स्टूडेंट की जिम्मेदारी बनती है कि जिस जिम्मेदारी के साथ में उसने हमारे कॉलेज में एडमिशन लिया है उसी जिम्मेदारी के साथ में वो कॉलेज के अंदर आए। तो इन्हीं शब्दों के साथ कि आप इस वीडियो को लाइक करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, thank you. बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको इस कॉलेज में एडमिशन के लिए, ढेर सारी शुभकामनाएं, धन्यवाद।